ये फिल्मोरा का इंटरफेस है। इस एरिया पे डबल क्लिक कर लें और जो भी फुटेज आपको चाहिए वो चूज़ कर लें। इसके ऊपर डबल क्लिक भी कर सकते हैं या फिर ड्रैग करके इसको टाइमलाइन पे लेके आ सकते हैं। अब मुझे इस फुटेज को स्लो करना है, इसके लिए आपको इस पर राइट क्लिक कीजिए एंड आपको दिखाई देगा ये स्पीड एंड ड्यूरेशन। इस पर क्लिक कीजिए एंड यहाँ से आप इसका स्पीड जो है वो रेगुलेट कर सकते हैं। तो मुझे इसको स्लो बनाना है इसलिए मैं स्पीड को कम कर रही हूँ। अब आपको एक background चूज़ करना होगा जो भी आप देना चाहते हैं अपने वीडियो में। अब आपको आपका जो मेन फुटेज है उसको ऊपर रखना होगा एंड आपका background को आप वीडियो के नीचे रखना होगा। अब आप देख सकते हैं कि फुटेज में कुछ और भी कलर के background आ रहे हैं जो कि मुझे नहीं चाहिए, इसलिए क्रॉप करना होगा। इसलिए आप वीडियो के ऊपर सिंगल क्लिक कीजिए एंड आपको यहाँ पे ये जो क्रॉप का ऑप्शन है ये मिल जाएगा। अब इसके ऊपर एक बार क्लिक करते हैं आपको ऐसा कुछ इंटरफेस मिलेगा। जितना भी पार्ट आपको रखना है वीडियो में उसके अकॉर्डिंग आप क्रॉप कर लीजिए। अब सबको जाना होगा क्रोमा की में, that is called the colour picker. आपको इस पर क्लिक करना होगा एंड किसी भी हिस्से पे क्लिक कर सकते हैं, पर मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप जो डार्क एरिया है इसमें वहीं पर ही क्लिक कीजिए। जो कि आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल ओरिजिनल सा लग रहा है, green screen की तरह ये बिल्कुल पूरी तरह से रिमूव हो चुका है।
नहीं, ये ठीक ठाक नहीं लग रहा है तो फिर आप अल्फ़ा चैनल को ऑन कर लीजिए एंड आप थोड़ा सा वैल्यू को घटा के या फिर बढ़ा के देख सकते हैं कि ठीक ठाक आ रहा है कि नहीं। थिकनेस जो है ये थोड़ा सा कम कर लीजिए, फेदर को भी थोड़ा सा कम कर लेते हैं। तो आपने देखा कि कैसे बिना कोई भी green screen यूज़ किए ही आप कोई भी वीडियो के background को चेंज कर सकते हैं एंड कितने आसानी से आप चेंज कर सकते हैं। Thanks for watching the full video. आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो फिर एक लाइक कर दीजिए एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।